तो हेलो गाइज वेल्कम एक तो आए चैनल तो गाइज आज जैसे कि आपने थमनेल देखा है आज हम करने वाले इन दोनों ट्रक्स की रेस साथ कुछ पता लगाएंगे साथ मैं आपको स्टॉप वॉच भी दिख रही होगी तो आप से देखेंगे कौन सा ट्रक फास्ट रहा कौन सा स्लोर है एंड इस वीडियो में बहुत मेहनद लगी आगे आगे पूरी वीडियो एंड तक जरूर देखना ठीक है ना बहुत मुश्किल से बनी है यह वीडियो इसका पिकप जाद अच्छा नहीं तो मैंने टैन आउट दी है तो अब यह वाला ट्रक नंबर वन है तो अभजाने में इस वीडियो बहुत बढ़ी-मुश्किल से बनी है मतलब यह वीडियो इतना सोट तो इतनी है इस मुश्किल से इस वीडियो में स्क्रते नहीं है इस वीडियो में पूर 6 वीडियो ने त्या comment करेंगे कैसा क्या है तो फांच कर पाहले पिद्ध और आप ह होगा गाइस पुलिंग टेस्ट ट्रक टू तो गाइस इसमें ना साउंड नहीं आ रही थी पहले वतलब इस ट्रक में बदें क्या प्रब्लम हागी साउंड नहीं आ रही डैमेज हो गया थोड़ा तो इसलिए इसके बीचे आपको एक म्यूजिक की बीट सुनेगी तो तब त घर तो गाइस जैसे की इस ट्रक को पहुंचते हो गया है ताइम हो गया इसका 53.76 और मैंने से टैन में से 6 मार्क जीयें गई ज्यूकि ज्यादा लंबा है एंड वीडियो लास तक देखना लास्ट में आपको पताएंगे आपको कौन सा ट्रक आपको लेना चाहिए तो आप वीडियो लास तक देखना कि यह वाला भी पहुंची गया है एंड इसको जो टाइम है 44 सेकंड्स 40 सेकंड्स तो इसे 10 आउट ओफ 10 दिया है तो यह हैंडलिंग टेस्ट में जम जा रहे हैं तो हैंडलिंग टेस्ट में फर्स चांस है ट्रक टू की तो अब देखके इसके हैंडलिंग कैसी है हैंडलिंग टो ठीक है बड़ इसकी जो इससे जादा बैटर उस वाले की है यह बड़ा है इसलिए में को स्पीड स्लो करने पड़ती है आप दूसरा इस हैंडलिंग में आप दूसरा पात देखोगे नो उस ट्रक के साथ तो गईस इसमें को स्पीड नी स्लो करने परते हैं वो ठोटा है वो टर्न ले लेता है इसकी एक तो यह जादा बड़ा वी है उपर से हैंडलिंग भी थोड़ी वीक है इसकी उसके मतलब वे से उसके मकाबले हैंडलिंग बहुत हलकी है तो गईस जैसे कि आप देखते हैं अभी हम पहुंचने ही वाले हैं तो अब फिर इसे रेटिंग देते हैं इसे कितने रेट मिलते हैं अगली वीडियो भी बहुत बहुत अच्छी आने हाली है ना तो वह भी आप देखना और इसको टाइम हो चुका है वन मिनिट विन्टी सेवन सेकेंट्स माइक्रो सेकंट्स वन मिनट जीरो सेकंट्स और इससे हम देते हैं टैन आउट ओफ सेवन क्योंकि हैंडलिंग बहुत अच्छी नहीं थी बैटर नहीं थी इससे अना तो अब यह वाला जा रहा है तो गईस डेफिनिटली अब आप देखना में को इतनी स् जैसे कि इसका पिकप भी अच्छा है ना तो इससे बहुत बेनेफिस्ट है तो जैसे कि आप यहां पर चला रहें आपको कहीं अपने फील्ड में जाना है ट्रक को लेके ठीक है ना तो फील्ड में ले जाने के लिए वह वाला यह रेड वाला ट्रक बहुत अच्छा है क्यो वो ट्रक एगर एक बार स्पीड पकड़ ले तो वो स्पीड में ही रहता है हमेशा है ना तो यह प्रॉब्लम है तो इसको हो गए टाइम 56.48 तो गाइस वह वन मिनिट में पॉच्छाए से हम 10 आउट ओफ 9 देते हैं गुड हैं लिंग थी हैं अच्छी है इस ट्रेक्टर की ओ तो गाइस हमें से जाद 10 आउट ओफ 7 देते क्योंकि इसमें आगे बहुत जादा दिखता है क्योंकि इतना इतना है नहीं बड़ा बट वो अंदर बैठके और बड़ा दिखते तो अब मैंने यहां पर बहुत डर की यहां तक लेके आया हूं कि ठोके भी ना तो गाइस यह इसके टॉप स्पीड वही 14 है प्रक वान इसके भी 14 है तो दोनों के एक जिसे माक्स देते हैं एंड गाइस अभी आएगा बैनेफिट्स और नॉन बैनेफिट्स तो आप यह सब पढ़ लेना एंड गाइस स्टेट यह बहुत अच्छे कंटेंट आने वाला है एंड यह सब है माक्स फोहएब वागेदा वाद आप आप यह सब दोग में हैं पेड़ों को आप